Hello students, welcome to your own channel Knower Prince. Friend, जैसा कि आप अपने बैनर पे देख रहे होंगे कि इस वीडियो में तमाम जानकारी मिलेगी, क्या जो स्टूडेंट्स के बीच में जो डाउट्स आ रहे हैं कि क्या उनको सेमेस्टर एग्ज़ाम होगा, क्या उनको प्रमोट कर दिया जाएगा, इस सारी भ्रांतियों को दूर करने के लिए फ्रेंड एक कंप्लीट एनालिसिस आपका चैनल, अपना चैनल knower prince लेके आया है। सारी जानकारी आप इसमें मिलेगी, सारे नोटिसेस जो आप अभी तक निकाले गए हैं आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा, जो कि engineering students, BTech student, BBA students, B pharma student और भी तमाम बहुत सारे graduate, under graduate, PG courses के लिए, और जो अदर यूनिवर्सिटी के हैं, जो आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के नहीं भी हैं, अगर दूसरे यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं, मगध यूनिवर्सिटी हो गए या पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी या PATNA यूनिवर्सिटी फ्रेंड, जो कि तमाम जो यूनिवर्सिटियाँ हैं उनके एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे, एक यूनिवर्सिटी का रेफरेंस लेके आपको सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फ्रेंड, जैसा कि मुझे पर्सनली मैसेज कर रहे थे स्टूडेंट कि सर इसके बारे में थोड़ा बताएं कि मुझे पढ़ना है, पढ़ाना ये स्टार्ट करें या नहीं स्टार्ट करें, तो इस चैनल के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिलेगी। फ्रेंड, वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, अपने सारे दोस्तों में इसको वायरल करिए ताकि सारी को जानकारी और किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई डाउट में ना रहे कि एग्ज़ाम, कोई ये ना मान ले कि एग्ज़ाम एकदम नहीं होगा तो इसका मतलब पढ़ना छोड़ दे। तो इस सारी भ्रांतियों को दूर करता हुआ आपको इस सारी चीज़ें इस वीडियो में बताई जाएगी। फ्रेंड, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड, आपको इस वेबसाइट पर भी, एक के यू के मैं वेबसाइट पर भी लेके जाऊँगा, वहाँ से सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी। फ्रेंड, तब तक के लिए ये सारी चीज़ें स्टार्ट होती है फ्रेंड आपको यूजीसी और एआईसीटी के द्वारा एक मई को निकाला गया नोटिस के कारण फ्रेंड। जी हाँ friend, AICTE All India Council of Technical Education और यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने एक नोटिस जारी किया, जो उसकी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि बहुत सारे नॉर्म्स दिखाए गए। आप यूजीसी के वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हैं, बहुत सारे गाइडलाइंस बताए गए इस कोरोना वायरस के कारण, जो कि लॉकडाउन है अभी, इसके कारण जो यूनिवर्सिटी और जो एजुकेशन सेक्टर पे जो दबाव आ रहा है, ये सारी व्यवस्थाएं चरमरा गई हैं, इसके कारण से यूजीसी ने बहुत लंबा चौड़ा बारह चौदह पेज का एक गाइडलाइन जारी करके उसमें सारी चीज़ों को बताया। उसमें बताया कि कैसे कॉलेज खुले जाएंगे, कैसे कॉलेज नहीं खुले जाएंगे, क्या क्या पढ़ाइयाँ होंगी, किन के लिए स्टाफ के लिए खुले जाएंगे या सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ऑनलाइन माध्यम से पढ़ाई होगी, मतलब कि बहुत तरह का गाइडलाइन आपको उसमें बताया गया। आप यूजीसी के वेबसाइट पर जाएं और उस गाइडलाइन को अच्छे से पढ़ें फ्रेंड। ये एआईसीटी की वेबसाइट पे भी आपको मिल सकती है फ्रेंड।
तो सबसे पहले ये नोटिस जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इसके माध्यम से ही इसमें बताया गया है guideline to universities deemed to be universities affiliated technical institution and polytechnics. जैसे कि इसमें सब्जेक्ट के बारे में आप इसमें और आराम से देख सकते हैं, इसको आप यहाँ से पढ़ भी सकते हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी पढ़ रखा है। तो मैं आपको बता दूँ कि बहुत ही अच्छा एक नोटिस जारी किया था, इसमें बहुत सारा पेजेस भी अटैच है, जो कि मैंने वीडियो को लंबा ना करने के लिए इन शॉर्ट आपको बताने की कोशिश की है कि बहुत सारी गाइडलाइंस जारी की गए हैं। उसी को गाइडलाइन के को देखते हुए न्यूज़पेपर में जो क्लिपिंग्स आई हैं मैंने उसको इकट्ठा किया है और उसके माध्यम से मैंने एक अपने तरफ से, याद रखिए फ्रेंड ये मेरा पर्सनल एनालिसिस है, इसका यूजीसी से और किसी से कोई लेना देना नहीं है, मेरा ये पर्सनल, मैंने जो अब खुद सोचा, एनालाइज किया, अपना रिसर्च किया उसके बारे में, मैंने ये अपना मेरा खुद का पर्सनल एनालिसिस है फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, और सबसे पहले दूसरा जो देख के दिखे, जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया कि ए आई सी टी ई के तरफ से एक अगस्त, एक अगस्त में बताया गया था कि एक अगस्त से नया सेशन शुरू हो जाएगा फ्रेंड। इसका मतलब कि जो न्यू एडमिशन्स होंगे जेई के थ्रू या फिर अपना जो भी एग्ज़ाम्स रिस्पेक्टिव एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू, तो उसमें जो बच्चे जो फर्स्ट ईयर में आएंगे उनके लिए एक अगस्त से नया सेशन शुरू हो जाएगा फ्रेंड, जैसा कि आप यहाँ न्यूज़पेपर क्लिप में देख रहे हैं। इसमें यह भी बताया गया इस नोटिस में कि जो स्टूडेंट पहले से पढ़ाई कर रहे हैं उनका क्लास जो है एक्सपेक्टेड डेट बताया ए आई सी टी और यूजीसी ने कि एक जुलाई से उनके क्लास स्टार्ट कर दिए जाएंगे, यानी एक महीना, ठीक एक महीना पहले। तो ये यहाँ से मतलब कि जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ आप इसको उसको ध्यान से देखते जाइए कहाँ कहाँ से मतलब कि निकाला गया ये सब। दूसरा नोटिस आता है कि फ्रेंड बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं कि यहाँ पे एग्ज़ाम्स होगा या नहीं होगा। तो फ्रेंड जैसा कि बिहार गवर्नमेंट ने सबको ऑनलाइन एजुकेशन प्राप्त करने के लिए बता दिया था कि कॉलेजेस में या स्कूल्स में या कॉलेज या अब अदर यूनिवर्सिटीज़ में कि आप ऑनलाइन एजुकेशन स्टार्ट करें, उसके कारण से आपको सिलेबस कंप्लीट करना है। उसी के दरमियान एक नोटिस भी आया जिसमें कि ये मुजफ्फरपुर कॉलेज का है, उसमें बताया गया कि संतावन नाइन्टी सेवन फीसदी सिलेबस पूरा कर लिया गया है, जो कि बताया गया। ऐसा हुआ या नहीं ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, आप खुद जान रहे हैं। अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हैं, अगर इस वीडियो को आप देख रहे हैं तो आपको खुद मालूम है कि कितना किसका सिलेबस कंप्लीट हुआ है। लेकिन उन्होंने ऐसा नोटिस निकाला, इसका मतलब उन्हें कुछ ना कुछ तो जानकारी मिली होगी। ए के यू ने भी अपने वेबसाइट पे, मैं उसको आपको दिखाऊंगा, उस इसी वीडियो में दिखाऊंगा कि ए के यू ने भी अपनी वेबसाइट पे बहुत सारे कोर्सेज़ को फ्री किए, जो कि एवं सेमेस्टर वाइज फ्री किए। इसमें बताया गया कि मतलब कि आपको सिलेबस ऑनलाइन कंप्लीट कराना है। यूजीसी ने भी एक नोटिस जारी किया, उसका कम से एक एक्सपेक्टेड भी डेट भी बताया गया कि कुछ मुझे याद नहीं है वो डेट, लेकिन यूजीसी ने भी कहा कि इतना तारीख तक आपको वो डेट तक आपको सिलेबस पूरा कर लेना है फ्रेंड। जिसमें भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं उनके भी, जैसे कि आप मुजफ्फरपुर का देख रहे हैं, इसमें 97% फीस फीसदी इसमें क्या हो गया, पूरा हो गया सिलेबस। बहुत सारे सुपौल के आए, सुपौल का भी मैंने नोटिस पढ़ा, सुपौल कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग का भी मैंने पढ़ा, उसमें भी बताया गया कि 97% लगभग ये 90% के आसपास ही सिलेबस कंप्लीट कर लिए गए। बहुत सारे और कॉलेजेस की, पूर्णिया के कॉलेजेस हो गए, चंपारण के कॉलेजेस हो गए, मतलब कि सारे इंजीनियरिंग कॉलेज ने लगभग लगभग सिलेबस अपने कंप्लीट होने का दावा किया, ऐसा कि उन्होंने न्यूज़पेपर में जैसा कि आया। उसके बाद फ्रेंड आता है एम एच आर डी के तरफ से एक वेबिनार हुआ जिसमें कि H R respected H R D minister जो निशंक साहब है, उन्होंने एक वेबिनार एस्टेब्लिश कराया, कंडक्ट कराया। उसमें उनका हाइलाइट्स यही दिखाया गया, ऐसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं। In case the situation does not appear to be normal in view of COVID nineteen, to maintain a social distancing, safety and health of the college students, grading could be composite of 50%। याद देखिए लाइन को ध्यान से पढ़िए, 50% on the basis of the pattern of the internal evaluation adopted by the university. इसका मतलब है कि 50% जो मार्क्स आपके होंगे, आपको क्या करना है कि आपको इंटरनल असेसमेंट के थ्रू 50% मार्क्स दिए जाएंगे और, और जो रिमेनिंग 50% मार्क्स है on the basis of the previous semester, जो आपने प्रीवियस Semester एग्जाम्स दिए हैं उसके आधार पर ये आपका कैलकुलेट किया जाएगा 50% मार्क्स। तो ये हुई इसमें। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का मुझे यही पोस्ट करके पूछ रहे थे कि सर इसमें तो आप जैसा कि बताया जा रहा है कि अगर सिचुएशन और वर्स होता है, हम नहीं चाहते या कोई भी नहीं चाहता कि सिचुएशन बहुत ख़राब है, लेकिन अगर ऐसा सिचुएशन ख़राब हुआ तो मतलब कि इसका हाइलाइट्स एम एच आर डी के तरफ से बताया गया है। लेकिन फ्रेंड जैसा कि बिहार में दिखा जा रहा है, बिहार में कि कॉलेजेस में जैसे कि सिलेबस को कंप्लीट कर रहा है, कराया गया, बहुत सारे सिलेबस को कंप्लीट कराया गया, यानी सिलेबस कंप्लीट कराने का मतलब ही है कि यानी कहीं ना कहीं एग्ज़ाम्स आपके कंडक्ट कराए जाएंगे। ये सिचुएशन ख़राब होने का है नोटिस। तो बहुत सारे स्टूडेंट खुश हो रहे थे कि जैसा कि एम एच आर डी जब भी बोल दिया है तो ऐसा एग्ज़ाम्स हम लोग के नहीं होगा, हम लोग सिंपली अगले Semester में प्रमोट कर दिए जाएंगे। तो उन लोगों के लिए एक सावधानी बरतने की चीज़ें हैं कि आप अपनी पढ़ाई को मत रोकिए। वही के थ्रू ये दूसरा न्यूज़पेपर का है, जैसे कि आप देख सकते हैं एक, एक जुलाई से खुलेंगे देश भर के सभी तकनीकी संस्थान। इसमें भी सारे चीज़ें जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया। फिर फ्रेंड जैसे कि हमारा अपना AKU Aryabhatta knowledge university है जो कि PATNA मीठापुर में है, उस उन्होंने फिर एक <clears throat> नया नोटिस जारी किया 11/5/2020 को। उसमें बताया गया कि उनके जो सारे जो स्टाफ्स हैं, जो सारे एग्जामिनेशन स्पेशली एग्जामिनेशन के जो स्टाफ हैं, जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराते हैं, क्वेश्चन सेट करते हैं, वेन्यूज़ डिसाइड करते हैं, एग्जामिनेशन सेंटर डिसाइड करते हैं, उन लोगों के लिए प्रति एक नोटिस जारी करती है AKU जो 11/5/2020 को आती है। इसमें वो यह कहा गया कि जो भी स्टाफ जो एग्ज़ाम करवाते हैं, कंडक्ट करवाते हैं, उन लोगों के लिए यूनिवर्सिटी खुल गई है, यानी आपको ऑफिस खुल गया है, आपको आपको करना है, अब आपको काम अपना स्टार्ट कर देना है। इसका एक दूसरे एंगल से अब इसको सोचे तो यानी फ्रेंड सिर्फ उसी को बुलाया गया, यानी एग्ज़ाम कहीं ना कहीं AKU आपको करवानी चाहती है। मैं किसी के पक्ष में नहीं हूँ, मैं अपना एक कंप्लीट एनालिसिस दे रहा हूँ कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अगर आप एक सिंसियर स्टूडेंट हैं, हर इंजीनियरिंग स्टूडेंट का एक सपना होता है कि वो इंजीनियरिंग करके इंजीनियर ही बने, वो एसएससी और सी सी एच एस एल के एग्ज़ाम की को नहीं देना चाहता, उसमें जॉब नहीं करना चाहता। अगर वो इंजीनियरिंग ही किया है, चार साल अपना इन्वेस्ट किया है, तो उसमें इंजीनियर ही बने फ्रेंड। तो आपको एज ए स्टूडेंट मैं आप खुद बता रहा हूँ कि आप अपने पढ़ाई को मत रोकिए। आप जो आगने वाले एग्ज़ाम्स देंगे, आप गेट देंगे, आप आई ई एस देंगे, पी एस यूज़ के एग्ज़ाम देंगे, उसमें सारी चीज़ें आपको यही पूछे जाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का एक टॉपिक अगर ले लिया जाए, अगर आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपने उसमें नेटवर्क एनालिसिस नहीं पढ़ा, आपने उसमें सर्किट एनालिसिस नहीं पढ़ा, आप थेवेनिन्स थ्योरम नहीं जानते, तो हमको तो नहीं लगता है कि आप जो अगर आई ई एस में इसके क्वेश्चंस आएंगे, अगर आप अभी नहीं पढ़ते हैं तो आप उसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ये बस एक प्रकार से क्षणिक सुख है जो कि इंस्टेंट जो है थोड़ा सा आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा। मैं जान रहा हूँ कि दिक्कतें सबको आ रही हैं, लेकिन आपका सब-, सबसे पहले स्केड्यूल बिगड़ गया होगा। क्या आपने कॉलेज के हॉस्टल या लॉज में रहते होंगे, रूम लेके रहते होंगे, वहाँ पे आप अपने पढ़ते थे, लेकिन आपने जो आया है घर उसके कुछ की किताबें लेके आए होंगे, मतलब रिदम बिगड़ गया होगा। लेकिन फ्रेंड मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि आप अगर सिंसियर स्टूडेंट हैं तो आप इसको ज़रूर करें, अपनी पढ़ाई को ऑन रखें, जैसे भी हो कैसे भी हो। अगर सेवेंटी टू एट्टी परसेंट भी आपका अगर कंप्लीट होता है तो फ्रेंड रादर रिकलेस कुछ भी हो जाए, आपको एग्ज़ाम्स अगर दिया, दिया जाएगा। हाल ही में प्राइम मिनिस्टर का भी नोटिस आया, उसमें भी बताया गया कि कुछ दिन पहले जो नोटिस आया टीवी पे, जो प्राइम मिनिस्टर साहब आए, उन्होंने भी बताया कि we should learn to live with corona virus. हम लोग को कोरोना वायरस के साथ रहना जीना सीख लेना चाहिए। हम लोग को मास्क पहनना है, कॉलेज अगर खुलता है, अगर कॉलेज को ओपन कराया जाता है, स्मूथली रन कराया जाता है, तो बस प्रॉपर प्रोटेक्शन लेके हम लोगों को वो काम कराया जाएगा फ्रेंड। अगर फिर भी मैं आपको अगर कुछ अगर आपके फिर से भी डाउट हो गए हो इस वीडियो में, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि वाकई में करना क्या है क्या नहीं करना, मैं जो बार बार बता रहा हूँ, तो आप इस कमेंट सेक्शन में, वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। आप अपनी सारी डाउट्स को फिर से मुझे करें, मैं कोशिश करूँगा अपने तरीके से आपके डाउट्स को साइंटिफिकली प्रूफ करने का, मतलब साइंटिफिकली प्रूफ नहीं, मतलब कि सॉल्व करने का फ्रेंड। तो आपको ध्यान रखना है कि अपने पढ़ाई के प्रति सचेत रहे, सजग रहे और अपने करियर पे ध्यान दें फ्रेंड। आपके एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे वो बात की बात है, लेकिन आप अपना लर्निंग नहीं छोड़िए। एग्ज़ाम्स तो होके रहेंगे फ्रेंड, क्योंकि एक टेक्निकल इंस्टीट्यूशन है। मुझे जहाँ तक लगता है मेरा पर्सनल, अगर नहीं होते हैं तो भी नहीं, आपको पढ़ना ही चाहिए, अगर नहीं होता भी है तो भी आपको पढ़ना चाहिए फ्रेंड। मतलब कि आप अपने पढ़ाई पे सचेत रहें फ्रेंड। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आपसे एक गुजारिश है कि आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर करें, अपने सारे दोस्तों में इस एनालिसिस के बारे में बताएं। आपको जो जो मैंने नोटिसेस बताए आप उसको ज़रूर देखें, अपने सारे दोस्त में बताएं। और इसको एंड तक देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड। आप इसको एक चीज़ और मैंने, मैं भूल रहा हूँ कि जो मैं आपको एक एक वेबसाइट पे भी लेके जाना चाहता हूँ फ्रेंड। या फ्रेंड थोड़ा सा मुझे मिस्टेक हो गया था, उसके कारण मैंने बताया कि मैंने जैसे कि वीडियो में बताया था कि मैं आपको AKU के वेबसाइट पर लेके जाऊंगा, लेकिन मैंने ऑलरेडी अपने लैपटॉप से देखा कि AKU की वेबसाइट खुल नहीं रही है वीडियो बनाने के समय। तो आप जैसे कि आपको मैं यहाँ से दिखा भी सकता हूँ कि सर्विस अनअवेलेबल बता रहे हैं, यानी कुछ अपडेटिंग चल रही होगी AKU की वेबसाइट में। इसमें बताने का एक ही मकसद था कि फ्रेंड आपको इसमें ये बताया जा रहा था कि उसमें बहुत सारे कोर्सेज हैं कि जो, जो कि ऑलरेडी AKU ने बता रखे हैं, तो आपको उसको ज़रूर करना है। यानी ऑलरेडी AKU ने भी साफ साफ कर दिया कि मैंने सारे कोर्सेज़ को तो आपको रख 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 ही दिए है, फ्री कर दिए हैं। ए आई सी टी भी, ए आई सी टी ने भी हमारी पुरानी जो वीडियो आई थी उसमें भी मैंने बताया कि 49 कोर्सेज़ को फ्री कर रखे हैं, कि internshp के बारे में बता रही है। तो आपको एक प्रकार से कंप्लीट इंगेज रखने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा, इंस्टीट्यूशन के द्वारा। तो आप सचेत रहें, सजग रहें। और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए फिर से आपका एक बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड। अगले वीडियो में अगर मिलते हैं तो ज़रूर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड, बाय।